सो गाईज कल की वीडियो में मैंने आप लोग को बताया था कि अगर आपके फोन के अंदर एप्लिकेशन बगरा क्रास कर रहा है तो उसे अपकी इस तरह से ठीक कर सकते हूँ अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप लोग आप लोग आपके फोन की जाओगे तो यहां पर आप लोग को फोर्स स्टॉप या फिर क्लियर डेटा करने का यह जो आप्शन है यह आपको नहीं दिखाई दिगा यानि कि यह तो एवलेबल है आप्शन लेकिन स्टिल यह आन्यूज है यानि कि आप इस आप्शन को यूज नहीं कर सकते हो तो इसक आप लोग को प्ले स्ट्र में जाके अप्डेट करना है तो आप लोग और पर अप्डेट के ने के बाद करने के बाद काफी सार आपूर्स होने के बाद आप लोगो सिंप्ली एक आप्य मेट लिख करना है अक्तिविटीगटी लॉंचरeded आप लोगो इस एक्剛 करो करने के Бाद यहां पे आपप सेदिंग्स आइकन दिखेसगा यहां पे आप लोगको टैप यहक razk करना है और एक अग्दम नीचे के जस्ट उपर आप लोग को option दिखेगा manage apps तो यहां पर आप लोग को tap करना है इसके बाद finally जो भी application के अंदर आपको problem हो रहा है और अगर आप default settings के अंदर जाने के बाद clear data फिर force stop बगरा नहीं कर पा रही हो तो वो सारी चीज़े आप यहां से कर सकते हो like क Xiaomi के या फिर MIUI के default manage application के अंदर जाने के बाद आप Chrome को disable नहीं कर सकते हो तो मैं अगर आप लोग को यहां से देखा हो तो simply disable करने के बाद disable कर दिया मैंने इस application को और अगर मैं यहां पर Chrome लिखके सार्ज भी करूँ तो यहां पर आप देख सकते हो Chrome application नहीं है और सेम प्रोसेस आप लोग को apply करना है अगर आप लोग को enable करना है और अगर मैं इसे फिर से याप पे enable कर दिया और इसके बाद अगर मैं फिर से याप Chrome लिखके search करूँ तो यहां पर आप देख सकते हो Chrome आ गया तो जो जो application आप force stop by default settings के अंदर नहीं कर पा रहे हो तो वो सारी चीजे आप activity launcher के अंदर वो सारा चीज आप कर सकते हो और still अगर यह सारी चीजे करने के बाद भी अगर आपकी फोन में वो problem बार बार आ रहा है त तो दन आप अपने फोन को एक बार format कर लीजिए और यहां पर एक और चीज में आप लोग को कह देना चाता हूं कि अगर आपका कोई ऐसा गेम या फिर कोई भी ऐसा application है जिसके अंदर आप clear data करोगे तो clear data करने के बाद आपकी application के अंदर जो भी अपने settings बगरा की है या फ उसके अंदर अगर आपका कोई personal data बगरा है या फिर कोई ऐसा चीज है तो वो सारा चीज आपका remove हो जाएगा तो अगर आप लोग को यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिगा शेर कीजिगा अगर फिर भी कोई problem आ रहा है आपको तो दन नीचे मुझे आप लोग के लिए और ऐसे इंडिस्टिंग वीडियो आगे देखने के लिए आप इस चनल को भी सब्सक्राइब कर लिजिगा आप लोग का सुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू